हेलो नमस्ते, स्वागत है आप लोगों को मेरे चैनल में। मेरा नाम है स्वागत और आप देख रहे हैं The Market Place. तो आज एक नया लर्निंग क्लासेस में आप लोग का स्वागत है कि कल मार्केट कैसा रहेगा। जैसे कि आज लाइव स्ट्रीम का अगर मैं बात करूं, दो ही ट्रेड कैप्चर हुआ था, जबकि ये पहला कैंडल में मार्केट ओपन होते ही आप लाइव स्ट्रीम पढ़ाई जाकर चेक कर सकते हो। डाउन साइड का ट्रेड का प्लान हुआ, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग होता है नॉर्मली, इतना बड़ा ह्यूज गैप अप जब भी होता है, तीन percent something plus gap up open हुआ था, तो इसके लिए तो एक प्रॉफिट बुकिंग तो बनता है। जो यहाँ से कॉल लेके गया है तो सिंपल चीज़ें, वो प्रॉफिट तो बुक करेगा, होल्ड तो करेगा नहीं, बेवकूफ़ तो है नहीं, तो सबसे पहले वो प्रॉफिट बुक करेगा, तो उसका हम लोग फायदा उठाएंगे और डाउन ट्रेंड का प्लान करेंगे। पहला मिनट का ट्रेड था, उसके बाद मार्केट साइडवेज जोन में चला गया। फिर नेक्स्ट हम लोग bank Nifty के तरफ में यहाँ पे एक चैनल ब्रेकआउट, जैसे ये मार्केट ये भी फॉलिंग में आया था, तो ट्रेड इसमें हुआ था पहला। दूसरा ट्रेड ये क्या हुआ, मार्केट एक रेंज बना रहा था और इस रेंज से मार्केट रेशन लिया था, जो कि रेंज कौन सा था, पचास हज़ार पाँच सौ का रेंज था। तो जब इसके ऊपर एक कैंडल निकलना चालू हुआ तो यहाँ पे कंटिन्यू बाइंग की तरफ एक प्लान किए थे, कहाँ तक, जो कि मार्केट का आज का हाई था, जहाँ पे मार्केट ओपन हुआ था वहाँ तक। ये दोनों ट्रेड हो गया। कल मेन दिन है जो कि ये कल रिजल्ट आने वाला है चार तारीख है, तो वहाँ पे कैसे क्या प्लानिंग करेंगे, उस जगह में क्या सेंटीमेंट रहेगा, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। उससे पहले एक चीज़ बोलना चाहूँगा, अगर कल आप ट्रेड करने मार्केट में आ रहे हो तो मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, जो भी आपका कैपिटल रहता है उसका फिफ्टी परसेंट ही लाओ। मान लो पचास हज़ार में रोज ट्रेड करते हो तो पच्चीस हज़ार लेके आओ, पच्चीस हज़ार में रोज करते हो तो बारह हज़ार पाँच सौ ही लेके आना। ये सिंपल चीज़ है, क्योंकि कल मार्केट कुछ ज़्यादा ही वोलेटाइल रहने वाला है। जैसे मैं कल वीडियो डाला था, जब भी इलेक्शन का रिजल्ट जब दो हज़ार चौदह, दो हज़ार उन्नीस जब भी आया है तो मार्केट ने एक बड़ा सा डाउन की तरफ मूवमेंट दिया है, उसके बाद एक बड़ा सा अप की तरफ, या मार्केट ने सबसे पहले एक अप की तरफ मूवमेंट दिया, उसके बाद डाउन की तरफ, डे टाइम फ्रेम में आपको दिखाया था, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी पहले Nifty फिफ्टी में जाएंगे, सिंगल स्क्रीन करेंगे, थोड़ा समझेंगे कल क्या एनालिसिस रहेगा हमारा, कल का क्या प्लानिंग रहेगा। मार्केट तो हो गया गैप अप और सीधा मार्केट ने, जस्ट ए सेकंड, हाँ मार्केट ने सीधा गैप अप हुआ और उसके बाद मार्केट ने क्या किया है, इसको कंटिन्यू बाइंग की तरफ मार्केट ने रैली दिया है, जैसे ये Nifty फिफ्टी में देख सकते हो। और यहाँ पे क्या हुआ, जहाँ पे ये आज तक का डे हाई था तेईस हज़ार के आसपास, मार्केट इसको टच करके फिर से ऊपर की तरफ मूव दिया है। तो एक सिनेरियो कल ये हो सकता है कि मार्केट का जो नया अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस में बात करूं बना है, जो कि ये एक है सपोर्ट जो कि तेईस हज़ार के नीचे ज़्यादातर चांसेस है, अगर न्यूज पॉजिटिव रहेगा तेईस हज़ार के नीचे ये मार्केट आएगा नहीं, सिंपल चीज़ है। पर अगर न्यूज पॉजिटिव रहा तो कहाँ तक जा सकता है, जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है, वो सिंपल चीज़ है। ये अभी एक नया सपोर्ट क्रिएट किया है जो कि है ये मार्केट का डे हाई, जो कि ये जोन निकल रहा है तेईस हज़ार तीन सौ। तो मार्केट कल क्या करेगा, अगर market huge gap up open होता है, then market ने टेस्ट करने आता है, तो नॉर्मली हमको कहाँ पे सपोर्ट फाइंड आउट करना है, जो कि ये तेईस हज़ार तीन सौ का एक सपोर्ट है मार्केट का, जो आज का डे हाई है, वो मार्केट सपोर्ट फील करके फिर मार्केट बाइंग की तरफ कंटिन्यू कर सकता है। मान लो मार्केट ने ओपन हुआ इस जगह में किधर, उसके बाद मार्केट ने फॉल हुआ सीधा इसी जगह में, तो यहाँ से हम लोग फिर से बाइंग का प्लान कर सकते हैं, सिंपल चीज़ है। पर अगर मार्केट इधर ओपन होता है तो चांसेस ये भी रहेगा कि आज जैसा प्रॉफिट बुकिंग कल भी हो सकता है और चांसेस ये 90 परसेंट ज़्यादा चांसेस रहेगा कि प्रॉफिट बुकिंग हो ही ना, क्योंकि देखो मार्केट जो सेंटीमेंट एक दिन पहले दिखाता है नेक्स्ट डे वो सेंटीमेंट कभी नहीं दिखाता है। आप लोग देखे होंगे जैसे आज क्या न्यूज आने वाला नहीं था, जो भी एग्जिट पोल का रिपोर्ट के हिसाब से ये मार्केट ने ह्यूज गैप अप हुआ, उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग हुआ। पर कल अगर न्यूज पॉजिटिव रहा तो मार्केट ट्राई करेगा कि यहाँ पे गैप अप ऊपर होने के बाद यहीं पे कुछ टाइम बिता के फिर कंटिन्यू एक बाइंग का रैली दे सकता है। तो हम लोग इसको फोकस करेंगे कि ये इसके नीचे जब भी ओपन होता है तो ये नीचे की तरफ आ रही है, यहाँ पे सेटल हो रहा है, अप डाउन हो रहा है। अगर यहीं पे सेटल हो गए, अप डाउन के मूव देंगे तो फिर हम लोग बाइंग की तरफ जाएंगे, क्योंकि नॉर्मली का ऑपरेटर सिंपल ट्रैप करेगा कि अगर गैप अप होता है तो सिंगल चीज़ें सब लोग यहाँ पे पुट लेंगे, जैसे हम लोग भी आज लिए थे, तो ये भी थोड़ा माइंड में रखेंगे। दूसरा चीज़ है, अगर आप मैं बैक में जाके आपको बताऊँ Nifty 50 bank Nifty का हिस्ट्री, जब भी मार्केट ओपन हुआ है तो कंटिन्यू बाइंग में गया है। जब भी इलेक्शन के डे में मार्केट ओपन हुआ है वो प्रॉफिट बुकिंग बहुत ही कम रेयरली देखने को मिलता है, नहीं तो नॉर्मली मार्केट ऊपर की तरफ जाता है। पर जब सारे लोग मार्केट बाइंग की तरफ बैठ जाते हैं उस गाड़ी में तो फिर मार्केट ने डंप कर देता है, बहुत बड़ा सा डोजी कैंडल बनाता है। आप लोग अगर देखे होंगे पिछले 2019 का और 14 का डे कैंडल, तो उसमें एक बड़ा सा डोजी कैंडल टाइप का मार्केट ने क्रिएट किया है। डोजी कैंडल क्या करता है, कैसे बनता है? डोजी कैंडल सबसे पहले मार्केट को बाइंग की तरफ लेके जाएगा। बहुत लोग इस गाड़ी में जो लोग छूट गए हैं वो बैठ जाएंगे कि चलो मार्केट ने बाइंग की तरफ जा रहा है, मोदी सरकार आ रहेगा, जो भी आ गया, तो मार्केट कंटिन्यू रैली देगा। उसके बाद जब सब लोग बैठ जाएंगे, ऑपरेटर को इससे बेस्ट मौका नहीं होता सबका एसएल खाने के लिए, एक बहुत बड़ा डम कैंडल देता है और वो दी एंड में डे टाइम फ्रेम में एक डोजी टाइप का कैंडल बनता है, नहीं तो इस टाइप का कैंडल कन्वर्ट होता है। रेड कैंडल हुआ है, दोनों के दोनों कैंडल अगर आप देखोगे 2014 और 2019 का रेड कैंडल में कन्वर्ट हुआ है। तो कल भी चांसेस है मार्केट कंटिन्यू फास्ट आप में बाइंग की तरफ जाए, उसके बाद मार्केट सेलिंग की तरफ फॉल कर सकता है। तो इस चीज को ध्यान में रखे हुए स्टॉप लॉस जरूर प्लेस करना हर एक एक ट्रेड में। तो Nifty का क्या लेवल निकला, सपोर्ट अगर निकलेगा Nifty का तो तेईस हज़ार तीन सौ आज डे का जो हाई है, अगर ओपन होता है सेलिंग में तो हम लोग सेलिंग में आएंगे, अगर नहीं होता है यहीं पे साइड वे साइडवेज होता है कुछ टाइम के लिए, तो फिर हम लोग बाइंग की तरफ पे कंटिन्यू टारगेट को करेंगे और ट्राई करेंगे one is to two one is to four risk reward maximum लेके बुक करेंगे। होल्ड कल कोई नहीं कर सकता, क्योंकि कल अगर कल के दिन में होल्ड करोगे तो एक बड़ा सा कैंडल डाउन का, एक बड़ा सा कैंडल ऑफ का भी बनने का चांसेस ज़्यादा होता है। जब भी ऐसा इवेंट होता है इस टाइप का कैंडल फॉर्मेशन होता है, दोनों तरफ से बंदा पीट जाता है। तो नेक्स्ट हम लोग जाएंगे bank Nifty की तरफ। उससे पहले एक सिंगल चीज बताना चाहूंगा, अगर आपने कल मार्केट ओपन हुआ इसी रेंज के अंदर, सिंपल चीज है, मान लो गैप अप ओपन हुआ ही नहीं, जो सब लोग सोच रहे हैं वो हुआ ही नहीं, अगर इसी रेंज के अंदर ओपन हुआ मार्केट तो फिर ज़्यादातर चांसेस रहेगा यहाँ पे थोड़ा साइडवेज होने के बाद अगर इसको ब्रेकआउट करता है तो हम यहाँ की तरफ जाएंगे, पर अगर यहाँ पे फॉल देता है, इसके नीचे आ रहा है तेईस हज़ार के नीचे, तो एक बहुत बड़ा फॉल देखने को भी मिल सकता है। अगर तेईस हज़ार के नीचे मार्केट ने आना चालू कर दिया तो एक बहुत बड़ा फॉल आपको देखने को मिल सकता है। तो मेन जोन है तेईस हज़ार तीन सौ और तेईस हज़ार ये दोनों जोन को आप रिडार में रखना आपका तेईस हज़ार हंड्रेड। ये दोनों जोन का अंदर अगर मार्केट ओपन तो बेस्ट है, मार्केट किधर भी रैली करा हम उसके तरफ जाएंगे। पर अगर ह्यूज गैप अप होता है तो जो प्लान बताया अभी उसी हिसाब से प्लान करेंगे। ओके, देन हम लोग अभी चलेंगे bank Nifty की तरफ। bank Nifty का क्या सीनर है, bank Nifty तो कमाल कर दिया, पचास हज़ार के ऊपर आज ओपन हुआ है सीधा, ठीक है। तो मार्केट ये ह्यूज गैप अप ओपन हुआ था, एक साइडवेज हुआ, हम लोग वेट किए, ये ट्रेंड लाइन निकला लगभग आपने जाके देख सकते हो मेरा लाइव स्ट्रीम में ग्यारह पंद्रह के आसपास। और सेकंड ट्रेड भी दोबारा एक प्लान हुआ था जो नहीं लिए थे ग्यारह पैंतीस के आसपास, बाइंग की तरफ छोटा सा प्लान किए थे जो कि बहुत अच्छा सक्सेसफुल रहा। तो कल क्या सेंटिमेंट रहेगा, सिंपल चीज़ें कल के लिए हम लोग, ये हो गया मार्केट का एक सपोर्ट और ये हो गया मार्केट का एक नया रेजिस्टेंस जो आज का हाई है। तो ये कौन सा है, इक्यावन हज़ार सौ, और ये हो गया सीधा सीधा पचास हज़ार सौ, मतलब हज़ार पॉइंट का मार्केट ने आज रैली दिया है। ये हज़ार पॉइंट का कल रैली ज़्यादा हो सकता है, पंद्रह सौ पॉइंट समथिंग कल हो सकता है। उसके लिए क्या सेंटिमेंट रहेगा, अगर मार्केट इसी बीच में ओपन होता है तो हम लोग एक नज़र में रखेंगे ये पचास हज़ार पाँच सौ का जो जोन है, ये जोन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है कल के दिन में। कैसे प्लान करेगा मैं वो भी दिखा देता हूँ। देखो ये जो पचास हज़ार का जोन है, अगर मार्केट इसी बीच में ओपन होता है कल, तो फिर यहाँ से सपोर्ट लेने के बाद अगर मार्केट बुलिश की तरफ जा सकता है तो फिर हम लोग बाइंग की तरफ बैठ जाएंगे इस गाड़ी में। पर अगर मार्केट गैप अप ओपन हुआ तो ट्राई करेंगे कि इक्यावन हज़ार सौ के आसपास या इक्यावन हज़ार फिफ्टी वन थाउजेंड के आसपास मार्केट ने सपोर्ट ले, देन मार्केट यहाँ से एक बाइंग का रैली करेगा तो हम बैठेंगे। नॉर्मली मैं जैसे बोला का लॉट साइज कम रखना, अगर ह्यूज गैप अप होता है और मार्केट में सेलिंग ना आके अगर मार्केट यहाँ पे कुछ टाइम सस्टेन करता है तो चांसेस ये रहेगा कि मार्केट फिर कंटिन्यू बाइंग की तरफ जा सकता है। जैसे जैसे न्यूज़ का रिजल्ट आता रहेगा वैसे वैसे मार्केट भी मूव देने लग जाएगा बाइंग की तरफ। उसके बाद जब उसको लगेगा सारे लोग इस गाड़ी में बैठ गए, इस बाइंग में बैठ गए, उसके बाद मार्केट डंप कर सकता है यहाँ तक। सिंपल चीज़ें, ये कल प्रैक्टिकल एक बार देख लेना, क्योंकि मैं 2019 का इलेक्शन देखा, सेम मूवमेंट दिखाया था। सुबह में कंटिन्यू बाइंग बाइंग बाइंग, सब लोग बैठ गए कि हाँ मार्केट में भाग रहा है भाग रहा है, न्यूज़ पॉजिटिव है। उसके बाद एक बड़ा सा डाउन, क्योंकि सिंपल चीज़ है, अगर ऑपरेटर को एक दिन में इतना बड़ा पैसा, इतना बड़ा वेल्थ, क्योंकि कल कोई भी आके मार्केट में ट्रेड करने वाला है, ये सिंपल चीज़ है, हर कोई मार्केट में कल ट्रेड करने आएगा, क्योंकि कल रिजल्ट आने वाला है। गैम्बलिंग करने के लिए करोड़ों में लोग आएंगे और trading करने के लिए दस लोग आएंगे, सिंपल चीज़ है। तो उसको अच्छे से पता है कि ऑपरेटर इससे बेस्ट मौका हो ही नहीं सकता कि बुलाओ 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 फिर डंप कर दो। तो इसका भी थोड़ा सा अगर कोई भी बाइंग का ट्रेड ले रहे हो देन स्टॉप लॉस स्ट्रीट लगा देना मेरे भाई, क्योंकि डोजी कैंडल अगर बन गया तो आपका बहुत बड़ा स्टॉप लॉस कट जाएगा। आई होप आपको Nifty और bank Nifty का कल का क्या एनालिसिस पूरा समझ में आया होगा। आया है तो एक लाइक करते हुए जाना। Thank you very much.